सुप्रभात विद्यार्थियों। विद्यार्थियों, आज की क्लास में हम राजस्थान के भूमि सुधार के संदर्भ में आपसे चर्चा कर रहे हैं। राजस्थान आज़ादी के समय से ही कृषि पर निर्भर रहा है और समय समय पर अनेक प्रकार के भूमि कानून और या भूमि के संदर्भ में, भूमि सुधार के संदर्भ में बहुत सारे कानून नियम बने हैं। और वर्तमान में भी अभी बहुत अधिक आवश्यकता है कि भूमि में इस प्रकार के नियम बने हुए हैं जिनमें सुधार करने की ज़रूरत है, जिससे वास्तविक जो मध्यम या निम्न श्रेणी का किसान है उसको उसका लाभ मिल सके। तो छात्रों, राजस्थान की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है और कृषि और भूमि का सीधा संबंध होता है, अर्थात कृषि भूमि से सीधे रूप से प्रभावित होती है। भूमि में उत्पन्न समस्याएँ कृषि की उत्पादकता को कम कर देती हैं, इसलिए वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भूमि सुधार अनिवार्य रूप से आवश्यक है। अब आपको यह समझना होगा कि भूमि सुधार से क्या अभिप्राय है, भूमि सुधार क्या होता है, उस संदर्भ में आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। भूमि सुधार का अभिप्राय उन संस्थागत सुधारों से है जो भूमि स्वामी, काश्तकार, काश्तकार होता है फसल को करने वाला, जो भूमि पर खेतीबाड़ी का कार्य करता है वो काश्तकार होता है। काश्त का मतलब होता है फसल, कार मानी करने वाला, फसल करने वाला। तो काश्तकार तथा सरकार के संबंधों में विकासोन्मुख परिवर्तन को जन्म देकर उत्पादन वृद्धि, तकनीक में सुधार एवं सामाजिक न्याय का मार्ग प्रशस्त करते हैं, जिसके द्वारा भूमि क्षेत्र के मध्यस्थों एवं बिचौलियों का अंत होता है। काश्तकारी सुधार से भू लगान का न्यायोचित निर्धारण, भू उदाहरण की सुरक्षा एवं सही ढंग से बेदखली पर मनमानी जो बात करते हैं हम, मनमाने ढंग से जो बेदखली पर रोक, भूमि का मालिकाना हक, भूस्वामी के भू संबंधों को विकासोन्मुख बनाया जाता है ताकि कृषि विकास की गति को तेज कर सकें। तो छात्रों, ये जो मैंने आपको बताया है ये भूमि सुधार के संदर्भ में इसका मीनिंग आपको ध्यान रखना है। भूमि सुधार है क्या? तो भूमि सुधार सीधे अर्थों में यदि हम बात करें तो भूमि में जो संस्थागत जो कारण फंसे हुए हैं, संस्थागत जो व्यवस्थाएं बिगड़ी हुई थी, उनमें सुधार करने से है, जिसमें काश्तकार जो है और सरकार के संबंधों में विकास उन्मुख परिवर्तन होने चाहिए।
उत्पादन में वृद्धि हो, तकनीकी सुधार हो, सामाजिक न्याय का मार्ग प्रशस्त हो, भूमि क्षेत्र के मध्यस्थ और बिचौलियों का अंत हो, काश्तकारी सुधारों में भू लगान न्यायोचित निर्धारित हो और भूधारण की सुरक्षा एवं मनमाने ढंग बेदखली पर रोक, भूमि का मालिकाना हक उचित मालिक को मिले, भूस्वामी के भू संबंधों को विकासोन्मुख बनाया जाता है ताकि कृषि की गति तेज हो सके। तो छात्रों, ये सभी प्रकार के जो परिवर्तन हैं ये भूमि सुधार से संबंधित हैं। तो आपको यहाँ भूमि सुधार के मीनिंग में ये सब सारे ये लिखने पड़ेंगे, जो ये सारी बातें आपको बताई गई हैं। अब हम बात करते हैं कि राजस्थान में भूमि सुधार के उद्देश्य एवं आवश्यकता, कि राजस्थान में भूमि सुधार की आवश्यकता क्यों पड़ी या इसके उद्देश्य क्यों क्या थे, कि भूमि सुधार क्यों होना चाहिए। तो आपको पता है कि आज़ादी से पूर्व खेती पर पूरा नियंत्रण अंग्रेजों का था और उसके बाद जैसे हमें आज़ादी मिली उसके बाद हमारे राज्य का पुनर्गठन हुआ और ये खेती से संबंधी अधिकार जो हैं ये सेठ साहूकार महाजन या बड़े जो किसान हुआ करते थे उन सबको मिल गए। इसमें जो निम्न स्तर का जो किसान या मद, आ, कम भूमि वाला जो किसान या भूमिहीन जो लोग होते थे उनको इस प्रकार के अच्छे अधिकार नहीं दिए गए थे। तो उस समय उनका काफ़ी मात्रा में शोषण होता था और शोषण के कारण जो हमारी प्रति हेक्टेयर उत्पादकता है वो कम थी, कम होती थी। तो इसमें सुधार करने की ज़रूरत को हमने समय के अनुसार महसूस किया कि भूमि में इस प्रकार के परिवर्तन हो जिससे इसका जो लाभ है वो अंतिम स्थिति तक पहुंच सके। तो हमें आवश्यकता महसूस हुई। इस आवश्यकता के लिए हमने ये सारे उद्देश्य निर्धारित किए कि भूमि में इस प्रकार के परिवर्तन या भूमि सुधार में इस प्रकार के परिवर्तन होने चाहिए। तो नंबर एक हम बात करें मध्यस्थों का अंत। पहले किसान या काश्तकार और भूस्वामी के बीच में मध्यस्थ हुआ करते थे और वो मध्यस्थ जो है वो किसानों का का, काफ़ी अधिक मात्रा में शोषण करते थे। तो राजस्थान के निर्माण के समय उन्नीस सौ उनचास में राज्य के लगभग चौंतीस हजार छः सौ अड़तालीस गाँवों में से सोलह हजार सात सौ अस्सी गाँवों में जागीरदारी प्रथा विद्यमान थी। जागीरदारी का मतलब होता है कि भूमि जागीरदार की होती है और उस पर मजदूर या भूमिहीन जो लोग होते हैं वो खेती कार्य करते हैं और उनसे जागीर ली जाती है, उनसे एक टैक्स वसूला जाता है। तथा 20 परसेंट गाँव में जमींदारी और विश्वेदारी प्रथा। जमींदारी और विश्वेदारी प्रथा भी एक बटाई प्रथा है जिसमें भूमि को दूसरे व्यक्ति को दे दिया जाता है एक निश्चित समय के लिए, वो उस पर उत्पादन कार्य करता है और उसका एक निश्चित भाग जमींदार को दिया जाता है, जागीरदार को दिया जाता है, ठीक है, और उसका एक निश्चित भाग जो खेतीबाड़ी करता है उसको दिया जाता है। तो उसमें जो सीमांत किसान था, जो भूमिहीन किसान था, मजदूर किसान था, उसका अधिक मात्रा में शोषण होता था।
कृषकों का शोषण हो रहा था, मनमाने ढंग से उनसे लगान वसूली जाती थी और ऐसी स्थिति में किसान की जो दशा है वो ज़्यादा खराब होती जा रही थी, क्योंकि वो जितना उसमें उत्पादित करता था तो जागीरदार जमींदार जो लोग होते थे वो वो सारी फसल को लगान के तौर पर या अन्य प्रकार के जो कर लगाकर सीमांत किसान से वसूल लेते थे और सीमांत किसान के पास खुद के खाने के लिए भी अनाज नहीं बचता था। तो ऐसी स्थिति में उनकी दशा ज़्यादा खराब होती जा रही थी। तो इसलिए मध्यस्थों का अंत करना ज़रूरी था, क्योंकि मध्यस्थ उसमें अनावश्यक रूप से फसल का एक भाग ले जाते थे। दूसरे बिंदु पर हम बात करें तो वह है काश्तकारों को सुरक्षा एवं मालिकाना हक। काश्तकारों को भूमि स्वामित्व अधिकार दिलाना। पहले जो उस पर खेतीबाड़ी करता था उसको भूमि पर मालिकाना हक नहीं मिलता था। जमींदार जागीरदार की भूमि हुआ करती थी और काश्तकार उस पर फसल करता था, लेकिन उसको मालिकाना हक नहीं था। मालिकाना हक नहीं होने के कारण वो उस भूमि पर ज़्यादा उत्पादन नहीं कर पाता था। तो इसलिए काश्तकारों को भूमि स्वामित्व दिलाना, उसका अधिकार दिलाना और भूधारण की सुरक्षा एवं बेदखली पर रोक, भू लगान को न्यायोचित निर्धारण करना आदि, ताकि काश्तकार भयरहित होकर कृषि कार्य कर सके। देखिए, जब कोई भूमि अपनी नहीं होती है या कोई अपना साधन नहीं होता है और हम उस पर काम करते हैं तो हमें हमेशा चिंता सताती रहती है कि हम इस पर मेहनत क्यों करें, क्योंकि कुछ समय के बाद हमें इसको छोड़ना पड़ेगा। तो उस भय को किसान के दिमाग से निकालने के लिए कि ताकि किसान उस भूमि के साथ अपनत्व का भाव समझे और उस पर अपनी पूरी ताकत के साथ, पूरी मेहनत के साथ उस कार्य को करे, तो निश्चित तौर पर प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता जो है वो बढ़ सकती है। तो इसलिए काश्तकार को सुरक्षा दिलाना और उसका भूमि पर मालिकाना हक दिलाना, ये भी भूमि सुधार का एक उद्देश्य रहा था। इसके अलावा अगला बिंदु है सामाजिक न्याय। देखिए छात्रों, काश्तकार को सामाजिक न्याय दिलाने के लिए भूजोतों का अधिकतम सीमा निर्धारण कर भूमि के समान वितरण को बढ़ावा देना था। कुछ किसान या कुछ जागीरदार इस प्रकार के लोग थे, कुछ मध्यस्थ इस प्रकार के लोग थे, उनके पास भूमि का बहुत बड़ा भाग हुआ करता था और अधिकांश लोग इस प्रकार के थे कि उनके पास भूमि का कोई भाग नहीं था, भूमिहीन लोग थे। वो दूसरों के मजदूरी करके या उस पर खेती कार्य करके अपनी आजीविका चलाते थे। इस वजह से उनका अधिक मात्रा में शोषण हो रहा था। तो सामाजिक असमानता उसके अंदर उत्पन्न हो रही थी कि जो बड़ा, बड़े जो लोग होते थे जागीरदार जमींदार, वो ज़्यादा पैसे वाले होते जा रहे थे, ज़्यादा संपन्न होते जा रहे थे और जो सीमांत किसान था उसकी दशा आज भी ठीक नहीं हो रही थी। तो ऐसी स्थिति में भूमि के वितरण या जोतों के वितरण में सीमा निर्धारण करना और भूमि के वितरण को समान बनाना, इस तरह के प्रयासों पर बल दिया गया। भूमि के कुछ हाथों में जो भूमि का केंद्रीकरण था बड़े लोगों के पास, उसको रोका गया और उसको रोककर उस भूमि के भाग को छोटे किसान जो होते थे, सीमांत किसान जो होते थे, भूमि किसान जो होते थे, उनको वो भूमि का भाग दिया जाता था। तो इस स्थिति में भी आज़ादी के बाद से प्रयास काफ़ी अधिक चल रहा है और हमें इस संदर्भ में कुछ सफलता भी मिली है। अगला जो हमारा बिंदु है वो है कृषि विकास को बढ़ावा। देखिए छात्रों, कृषि विकास तभी बढ़ सकता है, कृषि का विकास तभी हो सकता है जब कृषि में जो आने वाली जो समस्याएँ हैं या भूमि में आने वाली जो समस्याएँ हैं उनसे किसान को मुक्त करना पड़ेगा। अब ऐसी ऐसी समस्याएँ आज़ादी के समय से जनरेट हो रही हैं, किसान उनसे मुक्त नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से किसान की माली जो हालत है वो ज़्यादा अच्छी नहीं मानी गई है। तो कृषि विकास को यदि बढ़ावा देना है तो निश्चित तौर पर भूमि सुधार की आवश्यकता है। खाद्यान्नों की बढ़ती मांग, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, खाद्यान्न फसलों की मांग भी बढ़ती जा रही है। कृषि विकास का सबसे जरूरी विषय था और यह कार्य भूमि सुधार के उद्देश्य से ही प्राप्त किया जा सकता। आज़ादी के समय जनसंख्या राजस्थान की और वर्तमान जनसंख्या राजस्थान की यदि हम कंपेयर करें तो काफ़ी अधिक चेंज आ गए हैं, लगभग दुगनी हो चुकी है मान लीजिएगा। तो उस समय खाद्यान्न की ज़रूरत कम थी, लेकिन आज हमें खाद्यान्न फसलों की ज़रूरत बहुत अधिक है। तो ऐसी स्थिति में जब खाद्यान्न फसलों की ज़रूरत अधिक है हमें, तो हमें भूमि सुधार करके खाद्यान्न को बढ़ाना होगा, खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ाना होगा। तो भूमि सुधार इसलिए ज़रूरी था ताकि कृषि का विकास हो सके, खाद्यान्न फसलों को हम बढ़ावा दे सकें। छात्रों, अगला बिंदु है तकनीकी परिवर्तन को प्रोत्साहन। हम प्राचीन काल से ही परंपरागत तकनीकों का प्रयोग करते खेतीबाड़ी कर रहे थे, जिसकी वजह से प्रति हेक्टेयर उत्पादकता में जो लागत का जो दृष्टिकोण है वो बढ़ता जा रहा था। अब वर्तमान समय में जो तकनीक है उसमें बड़ा चेंज आ रहा है, तो उस तकनीक का प्रयोग हम यदि खेती कार्यों में करेंगे तो निश्चित तौर पर उत्पादकता भी बढ़ेगी और किसान के लिए खेती कार्य करना भी आसान होगा। उसको किसान को उसमें ईमानदारी के साथ वो कार्य वो कर सकेगा। तो इसके अलावा यदि हम बात करें राज्य की भूमि में अपखंडन एवं उपविभाजन की समस्याएं व्याप्त हैं। तो छात्रों, यहाँ जो अपखंडन और उपविभाजन है, इसको थोड़ा ये तकनीकी शब्द है, थोड़ा आपको समझना होगा ये अपखंडन और उपविभाजन क्या होता है। अपखंडन का मतलब होता है कि भूमि के टुकड़ों का अलग-अलग क्षेत्रों में व्यवस्थित होना या दूर-दूर के भागों में फैला होना। जब किसान के पास चार भूमि के टुकड़े हैं और वो दूरी संबंधी अंतर पर अलग-अलग क्षेत्रों में स्थित हैं तो फिर वहाँ खेती कार्य करना आसान नहीं होता है, क्योंकि अपखंडन प्रक्रिया में किसान के उत्पादन कार्य में लागत ज़्यादा आती है। जैसे एक खेत उसका एक्स स्थान पर, दूसरा खेत उसका वाई स्थान पर है तो सारी व्यवस्थाएँ उसको एक्स स्थान पर भी करनी पड़ेंगी और वाई स्थान पर भी करनी पड़ेंगी, जिससे उसकी किसान की जो खेती कार्य की लागत है वो बढ़ जाएगी। तो अपखंडन भी एक समस्या थी। और उपविभाजन उपविभाजन का मतलब होता है एक भूमि का टुकड़ा तो एक ही जगह है, लेकिन संतति विकास के साथ उस भूमि के टुकड़े के समय समय पर विभाजन होते रहते हैं। जैसे एक किसान के चार पुत्र हैं तो किसान के पास जो एक भूमि का टुकड़ा था वो चार जगह विभाजित हो जाएगा। फिर उन चार पुत्रों के दो दो पुत्र हैं तो फिर वो भूमि का टुकड़ा आठ जगह विभाजित हो जाएगा। तो ऐसे करते करते वो भूमि का टुकड़ा उपविभाजित होते होते भूमि का अधिकांश भाग व्यर्थ भूमि में चला जाता है। कि जैसे विभाजन होगा तो उसकी मेड़बंदी करनी होती है, उसमें मिट्टी की मेड़ बनानी होती है तो उस मेड़ में भूमि का बहुत अधिक भाग चला जाता है, इसलिए वो भूमि व्यर्थ भूमि में चली जाती है और उसमें हम उत्पादन कार्य नहीं कर सकते। तो अपखंडन और उपविभाजन की जो समस्याएँ थीं, इनको दूर करने पर बल दिया गया और अपखंडन को दूर करने के लिए सरकार ने चकबंदी कार्यक्रम चलाया, जिसमें किसानों को आपस में मौका दिया गया कि आप अपने खेतों को आपस में रोटेशन कर सकते हैं, बदल सकते हैं, जो नज़दीक खेत है उनको आपस में आप नज़दीक ले सकते हैं, ताकि किसान एक जगह भूमि जब किसान की हो जाएगी तो फिर वहाँ पानी की व्यवस्था, चार दीवारी की व्यवस्था, उसको देख रेख की व्यवस्था सब एक जगह होने से किसान को फायदा मिलेगा। तो चकबंदी का कार्यक्रम भी सरकार ने इस संदर्भ में चलाया था कि अब किसान को एक चक भूमि मिले ताकि इस प्रकार की जो लागतें हैं, इस प्रकार की जो समस्याएं उसके सामने नहीं आए। तो इनसे बचने के लिए किसान ने चकबंदी कार्यक्रम चलाया। उपविभाजन की जो समस्याएं, इनको भी सरकार ने रोकने पर बल दिया गया। इन पर निजात पाने के लिए सरकार ने तकनीकी सुधार आवश्यक था और भूमि में तकनीकी सुधार करके उन समस्याओं को मिटाया जा सका था। तो छात्रों, यहाँ ये जो मैंने चार पांच बिंदु बताए, ये भूमि सुधार की आवश्यकता थी, भूमि सुधार के उद्देश्य थे कि इन को हम करके भूमि में एक बहुत बड़ा आमूलचूल ट्रांसफॉर्मेशन कह सकते हैं, एक परिवर्तन ला सकते थे। तो इस संदर्भ में हमने भूमि सुधार के उद्देश्यों पर आपसे चर्चा की है। अब हम आगे बात कर रहे हैं राजस्थान में भूमि सुधार की क्या स्थिति है। देखिए, भूमि स्वामित्व का जादू रेतीली भूमि को भी लहराते खेत बना सकता है, और यदि भू स्वामित्व बेदखली होती है तो उपजाऊ से उपजाऊ भूमि भी बंजर बन जाएगी। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ध्यान दीजिए, इस इस जो सेंटेंस को मैंने कोट किया है, तो इस कोट किए सेंटेंस पर आप बड़ी गौर से ध्यान दीजिएगा कि ये कह रहा है कि भूमि स्वामित्व का जादू रेतीली भूमि को भी लहराते खेत बना सकता है। और यदि भूस्वामित्व बेदखली होती है तो उपजाऊ से उपजाऊ भूमि बंजर बन सकती है। मतलब अपनत्व का लगाव किसी भी व्यवस्था को इतना अधिक सुधार सकता है कि उसमें कितना भी बांझपन हो, कितनी भी वो बंजर भूमि हो, उसको उपजाऊ बना सकता है वो। कि जब किसान के मन में ये भाव आ जाएगा कि खेत मेरा है तो वो उसमें पूरी ताकत के साथ, मेहनत के साथ सुधार करेगा, काम करेगा और वो कितना भी अनावश्यक भूमि हो या बंजर भूमि हो, बांझ भूमि हो, उसको वो उपजाऊ बनाकर उसमें प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देगा। इसके साथ यदि उसके अंदर ये भाव आता है बेदखली का, कि ये भूमि मेरी नहीं है, मैं कुछ दिन का इसमें मेहमान हूँ और मुझे इसके बाद इसको छोड़ना पड़ेगा, मुझे इससे बेदखल कर दिया जाएगा, तो ये भाव आने पर कितनी भी उपजाऊ भूमि हो, किसान उपजाऊ भूमि को भी बंजर भूमि में बदल जाएगी। तो ये जो कट किया है कि भूमि स्वामित्व का जादू रेतीली भूमि को भी लहराते खेत बना सकता है, और यदि भूस्वामित्व बेदखली होती है तो उपजाऊ से उपजाऊ भूमि भी बंजर भूमि बन जाएगी। तो इस बात को आप ध्यान रखें, इसलिए भूमि सुधार जरूरी था कि किसानों को भूस्वामित्व देना चाहिए, जिससे हमारी बंजर भूमि, व्यर्थ भूमि उपजाऊ भूमि में बदल सके। राजस्थान के गठन से पूर्व राज्य में भूमि के अंतर्गत अनेक समस्याएँ व्याप्त थी। इन सबसे आप अवगत हैं। वे समस्याएँ कृषि विकास को इस रूप में जकड़े हुए थी कि जिनसे विकास होना संभव नहीं था, अतः इसके लिए सुधार कदम उठाना अनिवार्य था, जिससे अर्थव्यवस्था का आधार किसान को माना जाता है, वो स्वतंत्र रूप से या निर्भय कुशलता के साथ कार्य करके इसके लिए निम्न प्रावधान किए गए। देखिए विद्यार्थियों, ये सारे जो सुधार करने का उद्देश्य था वो यही था कि किसान के दिमाग में उस फसल को करने के लिए किसी प्रकार का भय न हो, वो उस खेती बाड़ी को अपना समझे, उस भूमि को अपना समझे, स्वयं स्वामित्व समझे और कुशलता से जब कार्य करेगा तो कितने भी चुनौतियां उसके सामने हों, कितने भी समस्याएँ उसके सामने हों, उन सब झंझावतों का किसान सामना करेगा और उस खेती बाड़ी को इतने अच्छे तरीके से करेगा ताकि उत्पादन भी बढ़ेगा और किसान के लाभ भी बढ़ने लग जाएंगे। तो छात्रों, इस संदर्भ में कुछ सरकार ने आज़ादी से लेकर वर्तमान स्थिति तक कुछ नियम कानून प्रावधान बनाए हैं जिनसे किसान को राहत मिली है। यदि हम बात करें तो नंबर एक, बेदखली से रक्षा। बेदखली का मतलब होता है कि किसान को बेदखल कर दिया जाता है भूमि से एक निश्चित समय के बाद। तो सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनचास में जब जमींदारों ने किसानों की अंधाधुंध बेदखल किया, जो भू स्वामी थे जिनके पास भूमि का टुकड़ा था, उन्होंने खेती और मजदूरों को भूमि से अलग कर दिया गया, उनको बेदखल कर दिया गया। तो इनकी रक्षा के लिए राजस्थान काश्तकार संरक्षण अध्यादेश राजस्थान काश्तकार संरक्षण अध्यादेश उन्नीस सौ उनचास जारी किया गया। छात्रों, इसके लागू होने से अवैधानिक ढंग से बेदखल किसानों को पुनः स्थापित किया गया। जो जमींदारों ने अपनी मनमर्जी से छोटे किसानों को बेदखल कर दिया था, जो वैधानिक नहीं था, कानूनी नहीं था, उनको वापस से पुनः स्थापित करके उनको न्याय दिया गया। तो बेदखली रक्षा अधिनियम सबसे पहले राजस्थान में उन्नीस सौ उनचास में बना, जिसमें किसान को बेदखली से रक्षा दी गई और जो गैर कानूनी काम जो किए गए थे उन पर रोक लगाया गया। तो ये बहुत बड़ा एक आज़ादी के बाद पहला राजस्थान के संदर्भ में एक प्रयास था जिससे किसानों को लाभ हुआ। दूसरी हम बात करते हैं इसमें लगान नियंत्रण। लगान नियंत्रण, तो लगान नियंत्रण का मतलब है कि मनमाने ढंग से जो ऊंचे लगान वसूल करने पर नियंत्रण करने तथा सभी क्षेत्रों में लगान में समानता लाने के लिए सन उन्नीस सौ इक्यावन में राजस्थान उपज लगान अधिनियम जारी किया गया। काश्तकार से कुल उपज का एक बटे छह भाग लगान के रूप में वसूल किया जाता था। इसको प्रभावी बनाने के लिए कृषि लगान अधिनियम उन्नीस सौ बावन जारी किया, जिसमें यह प्रावधान किया कि किसान ने किसान से एक बटे छह भाग से अधिक लगान नहीं लिया जाए। देखिए छात्रों, यहाँ लगान नियंत्रण में उन्नीस सौ बावन में जो लगान प्रावधान जारी किए गए उसमें निर्धारित किया गया कि किसान से उसकी फसल का एक बटे छह भाग ही लगान लिया जाए। ठीक है। इसके अलावा तीसरा जो इसमें नियम बनाया सरकार ने वो था जागीरदारी प्रथा का अंत। राजस्थान में लगभग सत्रह हजार गांवों में साठ प्रतिशत में जागीरदारी प्रथा के समाप्त करने के लिए उन्नीस सौ बावन में राजस्थान भूमि सुधार व जागीरदारी पुनर्ग्रहण अधिनियम पास किया गया। इस दौरान जागीरदारों ने न्यायालयों में आदेश करवा के इसके लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मुआवजा और पुनर्वास की सुविधा प्रदान की गई। छात्रों, ये कुछ मैंने अधिनियम आपको बताए हैं, कुछ इससे आगे भी एक दो अधिनियम और हैं, वो मैं आपसे अगले वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक आप इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। अब इसके बाद अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे।